नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा दस का विज्ञान का पाठ एक पाठ एक के Question Answer देखेंगे, जिसमें हम नौवें क्वेश्चन से बात करेंगे। नौवां क्वेश्चन है, ऊष्माक्षेपी एवं ऊष्माशोषी अभिक्रिया का अर्थ क्या है? तो इसका क्या उत्तर हो जाएगा? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, जिन अभिक्रियाओं में उत्पाद के साथ साथ उसका ऊष्मा का भी उत्सर्जन होता है उन्हें क्या बोलते हैं? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। जैसे प्राकृतिक गैस का दहन। इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? C H four plus O two, इसकी क्रिया होगी तो क्या बनेगा? कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा और जल बनेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इसी का है दूसरा, ऊष्माशोषी अभिक्रिया। जिन अभिक्रियाओं में अभिकारकों को तोड़ने के लिए ऊष्मा, प्रकाश, विद्युत ऊर्जा की आवश्यकता होती है उन्हें क्या बोलते हैं? ऊष्मा शोषी अभिक्रिया कहते हैं। जैसे सिल्वर क्लोराइड का प्रकाश की उपस्थिति में सिल्वर तथा क्लोरीन में बदल जाना, ये एग्जाम्पल दिया है सिल्वर क्लोराइड का। जब इसकी क्रिया हो जाएगी तो सिल्वर अलग हो जाएगी और क्लोरीन अलग हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे दसवां, श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्या कहते हैं? इसका उत्तर हो जाएगा, सभी जीवों की कोशिकाओं में ग्लूकोज ऑक्सीजन के साथ क्रिया करता है और ऊर्जा प्रदान करता है। इस विशेष दहन अभिक्रिया का नाम श्वसन है, क्योंकि इस अभिक्रिया में ऊर्जा निकलती है, अतः अभिक्रिया को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, जिसमें ऊष्मा निकल रही है तो उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया करेंगे। ये इसका एग्जाम्पल हो गया, ग्लूकोज की क्रिया जब ऑक्सीजन से हुई तो कार्बन डाइऑक्साइड बना और क्या बना? जल बना। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रश्न क्रमांक ग्यारह, वियोजन अभिक्रिया के संयोजन अभिक्रिया के विपरीत क्यों कहा जाता है? इन अभिक्रियाओं के लिए समीकरण लिखिए। उत्तर हो जाएगा, वियोजन अभिक्रिया वह है जिसमें एकल अभिकारक टूटकर दो या उससे अधिक उत्पाद बनाते हैं, जबकि संयोजन अभिक्रिया इसके बिल्कुल विपरीत होती है जिसमें दो या दो अधिक अभिकारक मिलकर एकल उत्पाद बनाते हैं। वियोजन अभिक्रिया का यह उदाहरण हो जाएगा। क्या है कि सूर्य के प्रकाश में जब सिल्वर क्लोराइड की क्रिया होगी तो सिल्वर धातु अलग हो जाएगी, क्लोरीन अलग हो जाएगी। और संयोजन अभिक्रिया का यह है उदाहरण, कार्बन प्लस ऑक्सीजन मिला तो कार्बन डाइऑक्साइड मिली और ऊर्जा मिल गई। अगला क्वेश्चन देखेंगे बारहवां, उन वियोजन अभिक्रिया के एक एक समीकरण लिखिए जिनमें ऊष्मा, प्रकाश एवं विद्युत के रूप में ऊर्जा प्रदान की जाती है। पहला ये है ऊष्मा द्वारा वियोजन अभिक्रिया का, कैल्शियम कार्बोनेट की क्रिया हुई तो कैल्शियम ऑक्साइड बना और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनी। प्रकाश द्वारा वियोजन जब अभिक्रिया होती है तो सिल्वर क्लोराइड की क्रिया जब होती है तो सिल्वर बना और क्लोरीन बनी बनी। विद्युत द्वारा वियोजन अभिक्रिया जब हुई तो जब जल के अणु टूटकर हाइड्रोजन में और ऑक्सीजन में परिवर्तित हो गए। अगला देखेंगे क्वेश्चन तेरहवां, विस्थापन एवं द्विविस्थापन अभिक्रिया में क्या अंतर है? इन अभिक्रियाओं के समीकरण लिखिए। उत्तर हो जाएगा विस्थापन अभिक्रिया, इन अभिक्रियाओं में अधिक क्रियाशील तत्व कम क्रियाशील तत्व को उसके यौगिक में विस्थापित कर देता है। जैसे ये एग्जाम्पल है, जिंक की क्रिया सिल्वर नाइट्रेट से हुई तो क्या बना? जिंक नाइट्रेट प्लस सिल्वर धातु बनी। यहाँ जिंक क्या है? अधिक क्रियाशील तत्व हो गया। अगला क्वेश्चन देखेंगे इसी का, द्विविस्थापन अभिक्रिया। इन अभिक्रियाओं में उत्पादों का निर्माण दो यौगिकों के बीच आयनों के आदान प्रदान में होता है। जैसे इसका एग्जाम्पल पोटेशियम ब्रोमाइड की क्रिया जब हुई किससे? बेरियम आयोडाइड से, तो क्या बना? पोटेशियम आयोडाइड बना, बेरियम ब्रोमाइड बना। अगला क्वेश्चन देखेंगे चौदहवां, सिल्वर के शोधन में सिल्वर नाइट्रेट के विलयन से सिल्वर प्राप्त करने के लिए कॉपर धातु द्वारा विस्थापित किया जाता है। इस प्रक्रिया के लिए अभिक्रिया लिखनी है, ये है कॉपर की क्रिया जब सिल्वर नाइट्रेट से हुई तो कॉपर नाइट्रेट बना और क्या बना? सिल्वर धातु बनी। अगला क्वेश्चन देखेंगे पंद्रहवां, अवक्षेपण अभिक्रिया से आप क्या समझते हो? उदाहरण देकर समझाइए। इसका उत्तर हो जाएगा, जिस अभिक्रिया में अवलेय अवक्षेप का निर्माण होता है अवक्षेपण अभिक्रिया कहलाती है। जैसे निम्न अभिक्रिया में बेरियम सल्फेट के सफ़ेद अवलेय अवक्षेप का निर्माण होता है, इसलिए यह एक अवक्षेपण अभिक्रिया है। इसका उदाहरण हो जाएगा barium chloride plus potassium sulphate की क्रिया हुई तो बेरियम सल्फेट और पोटेशियम क्लोराइड बना। अगला क्वेश्चन देखेंगे सोलहवां, ऑक्सीजन के योग या ह्रास के आधार पर निम्न पदों की व्याख्या कीजिए। प्रत्येक के लिए दो दो उदाहरण भी लिखना है, जैसे उपचयन और अपचयन। उपचयन की अभिक्रिया क्या कहलाती है? जिसमें ऑक्सीजन की वृद्धि और हाइड्रोजन की क्या होती है? कमी। तो ऑक्सीजन की वृद्धि के लिए ये लिख देंगे सी प्लस ओ टू तो सी ओ टू, और कॉपर और ऑक्सीजन की क्रिया हुई तो कॉपर ऑक्साइड बना। यहाँ कार्बन तथा कॉपर का उपचयन हो रहा है। दूसरा है अपचयन अभिक्रिया, जिसमें ऑक्सीजन का ह्रास होता है। क्या हो जाएगा? ऑक्सीजन का ह्रास, तो ऑक्सीजन ह्रास मतलब ऑक्सीजन का निकलना और हाइड्रोजन का जुड़ना। तो इसकी एग्जाम्पल है कार्बन डाइऑक्साइड, जब H2 hydrogen से क्रिया हुई तो कार्बन ऑक्साइड और जल बना, और C U O plus H two copper oxide और जल की क्रिया हाइड्रोजन की हुई तो कॉपर और जल बना। यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड और कॉपर ऑक्साइड का अपचयन हुआ है। अगला क्वेश्चन देखेंगे सत्रहवां, एक भूरे रंग का चमकदार तत्व एक्स को वायु की उपस्थिति में गर्म करने पर वह काले रंग का हो जाता है। इस तत्व एक्स एवं उस काले रंग के यौगिक का नाम बताइए। तो इसका उत्तर हो जाएगा तत्व एक्स कॉपर है और उस काले रंग का यौगिक का नाम कॉपर ऑक्साइड हो जाएगा। कॉपर भूरे रंग का चमकदार तत्व है, इसकी क्रिया जब ऑक्सीजन से हुई तो कॉपर ऑक्साइड बना, वो भी काले रंग का। अठारहवां क्वेश्चन देखेंगे, लोहे की वस्तु पर हम पेंट क्यों करते हैं? इसका उत्तर क्या हो जाएगा? संक्षारण के कारण लोहे की वस्तु बनी वस्तुएं का क्षय होता रहता है, उसे इस होने पर क्या होने पर उसे क्षय होने पर क्षय से बचने के लिए उस पर पेंट की पेंट किया जाता है। पेंट होने के कारण लोहे और वायु का संपर्क नहीं हो पाता है और लोहे की वस्तुएं बहुत समय तक सुरक्षित रहती हैं। ये इसका उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे उन्नीसवां, तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों में नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है? तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? तेल तथा वसायुक्त खाद्य पदार्थ वायु से क्रिया करके विकृत गंधी हो जाते हैं। नाइट्रोजन सामान्य ताप पर आसानी से अभिक्रिया नहीं करती है, इसलिए तेल तथा वसायुक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे बीसवां, संक्षारण और विकृतीकरण गंधिका के उदाहरण सहित हमें बताना है। संक्षारण क्या है, इसका उत्तर क्या हो जाएगा? जब कोई धातु आर्द्रता, अम्ल आदि के संपर्क में आती है जिसमें क्रिया करके धातु की ऊपरी परत कमजोर हो जाती है, इस प्रक्रिया को संक्षारण कहते हैं। जैसे क्या है, उदाहरण लिख देंगे, लोहे के ऊपर जंग लगना, चांदी के ऊपर काली परत आना, तांबे के ऊपर हरी परत चढ़ना आदि संक्षारण के उदाहरण हैं। इसका दूसरा है विकृत गंधिका। तेल तथा वसायुक्त पदार्थ वायु से क्रिया करके विकृत गंधी हो जाते हैं, इस प्रक्रिया को विकृत गंधिता कहते हैं। जैसे चिप्स की थैली में से ऑक्सीजन हटाकर उसमें नाइट्रोजन जैसे कम सक्रिय गैस को भरना विकृत गंधिता को रोकने के लिए किया जाता है।